इदर सियासी गलियारों में आज का सबसे बड़ा सवाल ये है कि कॉंग्रेस का नया ध्यक्ष कौन होगा दिल्ले में आज कॉंग्रेस वोकिंग कमिटी की बैठक होनी है और सूत्र बताते हैं कि कॉंग्रेस के अंतरेम अध्यक्ष सोनिया गांधी आज अपना पद छोड़ सकती है सोनिया गांधी कॉंग्रेस वोकिंग कमिटी की बैठक में इस बाती गुशना कर सकती है कि वो अंत्रिम अध्यक्ष के तौर पर अपना एक साल का कारेकाल धरसर पूरा कर चुकी है लेहाजा अब वो चाहती है कि कोई स्थाई अध्यक्ष बने जो पार्टी को आगे ड्राइब करता रहे सूत्रों के माने सोनिया गांधी पार्टी के वरष्ट नेताओं से ये साफ कह चुकी है कि वो आगे पार्टी की कमान नहीं समालने वाली कहा जाराए कि पार्टी के 23 बड़े नेताओं ने पत्र लिखकर सोनिया गांधी से पार्टी में कुछ परिवर्तन करने के मांग की थी और सियासी गली आरो में सबसे बड़ी चर्चा इसी बात किये कि इस बात कॉंग्रेस का द्यक्ष गाधी परिवार से होगा या फिर कोई बाहर का सदस से हो सकता है कॉंग्रेस वोकिंग कमिंटी की बैठक में सीम अशोग गहलोद भी शामिल होंगे वीडियो कॉंफरेंस के जरीए और अपनी बात दरसल वो हमेशा से रखते आए हैं और मुख्यमंतरी निश्चित रूप से CWC की इस बैठक में एक बार फिर से शायद इस बात को दोराएंगे कि सोनिया गांधी को ही अभी अध्यक्ष बने रहना चाहिए